Tokyo Olympic 2020 Bharat के लिए काफ़ी शानदार रहा। जी हाँ, मेरा नाम है शिव कुमार यादव और आप सभी का Scope 360 चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। Special GK for all exam में आज हम Tokyo Olympic 2020 से 10 महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं जो किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम और एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो इन Tokyo Olympic में भारत की क्या स्थिति रही, इससे रिलेटेड इस वीडियो में आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं। वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तभी आप लाइक करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है। पहला क्वेश्चन आप सबके सामने दिख भी रहा होगा कि Tokyo Olympic 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते। ऑप्शन ए 15, ऑप्शन बी 13, ऑप्शन सी 9 और ऑप्शन सी 7। तो आप सभी को पता होना चाहिए Tokyo Olympic 2020 में भारत ने कुल 7 पदक जीते। कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये तो 2021 लगा है तो 2020 कैसे हो गया। तो देखिए Tokyo Olympic जो है वो 2020 में ही होना था, लेकिन कोरोना कारण के चलते वो 2021 में उसका आयोजन किया गया, इसलिए उसका नाम Tokyo Olympic 2020 ही होगा। तो इसमें भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? 7 पदक जीते हैं। ये बात आप सभी लोग ध्यान देंगे, ठीक है। हमारा दूसरा प्रश्न यहाँ पर दिख रहा है, Tokyo Olympic 2020 में भारत ने हॉकी में कितने साल बाद पदक, पदक जीता? ऑप्शन ए 41, ऑप्शन बी 35, ऑप्शन सी 50 और ऑप्शन डी जो है 52। तो आप सभी को मैं बता दूं कि ये आपका ऑप्शन नंबर 1 जो है 41 साल इसके लिए सही होगा और पहले प्रश्न का आंसर था ऑप्शन नंबर डी 7। आप इन प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम चलते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तो आप सबके सामने यहाँ पर तीसरा प्रश्न आ चुका है, जबकि यहाँ पर एक मिस्टेक है, उसमें प्रश्न का नंबर नहीं बदला गया, तो ध्यान दीजिएगा ये तीसरा होगा, उसके बाद ये नीचे वाला चौथा प्रश्न होगा। तो इसमें लिखा है एकमात्र भारतीय जिन्होंने Tokyo Olympic 2020 में स्वर्ण पदक जीता। तो option A Mirabai Chanu, option B Neeraj Chopra, option C Bajrang Punia, option D Ravi Dahiya. तो आप सभी को पता होना चाहिए इस समय एक नाम काफ़ी ट्रेंड कर रहा है, उन-, वो नाम है नीरज चोपड़ा। तो इन्होंने ही वो ऐतिहासिक स्वर्ण पदक दिलाया, दिलाया था Tokyo Olympic 2020 में, और एकमात्र स्वर्ण पदक इन्होंने ही दि-, दिलाया था और ये जैवलिन थ्रो में दिलाए थे तो, आ, मतलब भारत को स्वर्ण पदक। जैवलिन थ्रो का मतलब होता है भाला फेंक, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट हमारा चौथा प्रश्न है जिसका नंबर मैंने यहाँ पर नहीं मतलब बदला है, तो वो नंबर से कोई मतलब नहीं। तो चौथा प्रश्न हमारा है कि Tokyo Olympic 2020 में भारत ने हॉकी में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता होना चाहिए भारत ने हॉकी में जो है कांस्य पदक जीता है, तो उसमें आपका ऑप्शन नीरज चोपड़ा और इसमें आपका कांस्य पदक सही हो जाएगा। जल्दी से ये वाला भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा चौ, चौथा प्रश्न देखिए, यहाँ भी नंबर का मिस्टेक हुआ है, वो चार हुआ था, ये पांचवा होगा, नीचे वाला छठवां प्रश्न होगा, थोड़ा नंबर डालने में मिस्टेक हो गया, बाकी सब सही है। ठीक है, तो लिखा है मीराबाई चानू ने कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक, इनमें से कोई नहीं। तो Tokyo Olympic 2020 में मीराबाई चानू ने पहला मतलब कि पदक जीता था भारत के लिए, और वो पदक क्या था? रजत पदक। ठीक है, तो आप सभी लोग इसको याद रखिएगा, मीराबाई चानू ने कौन सा पदक जीता था भारत के लिए? रजत पदक, मतलब सिल्वर मेडल। तो आप ध्यान दीजिएगा, मीराबाई चानू ने भारत के लिए कौन सा पदक जीता है? सिल्वर। ठीक है, सिल्वर मेडल या फिर आप कह सकते हैं रजत पदक। छठा प्रश्न हमारे सामने है, Tokyo Olympic 2020 में भारत ने महिला भारत ने महिला हॉकी में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता होना चाहिए महिला हॉकी टीम ने कोई पदक नहीं जीता। पुरुष हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता था, लेकिन महिला हॉकी टीम ने कोई पदक नहीं जीता है, ध्यान दीजिएगा। लेकिन इन्होंने खेला बहुत बढ़िया था Tokyo Olympic 2020 में। चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। तो हमारे सामने सातवां प्रश्न यहाँ पर आ चुका है। सातवां प्रश्न है, रवि दहिया ने कौन सा पदक जीता? ऑप्शन ए स्वर्ण पदक, ऑप्शन बी रजत पदक, ऑप्शन सी कांस्य पदक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आठवां प्रश्न, सॉरी, इसका आंसर होगा रजत पदक। ठीक है, रवि दहिया रेसलिंग के खेल से बिलोंग करते हैं। आठवां नंबर हमारा जो है, पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक, इनमें से कोई नहीं। तो पीवी सिंधु इस बार जो है कांस्य पदक जीते हैं, जबकि रियो ओलंपिक 2020 में, सॉरी 16 में उन्होंने रजत पदक जीता था और ये बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, आप सभी को पता होना चाहिए। ठीक है, तो चलते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। हमारा नेक्स्ट प्रश्न जो है लिखा है, Tokyo Olympic 2020 में भारत की तरफ से कुल कितने खिलाड़ी शामिल हुए थे? ऑप्शन ए 119, ऑप्शन बी 125, ऑप्शन सी 138 and option D 158। तो आप सभी को पता होना चाहिए भारत की ओर से जो Tokyo Olympic 2020 था उसमें कुल 119 खिलाड़ी शामिल हुए थे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। दसवां क्वेश्चन है, ओलंपिक चिन्ह में कितने छल्ले होते हैं?
तो आप सब ये तो ज़रूर जानते होंगे ओलंपिक चिन्ह में कुल जो छल्ले होते हैं वो उनकी संख्या जो है वो कितनी होती है, पाँच, जैसा कि आप सबके सामने यहाँ पर उसका पांचों मतलब छल्लों छल्लों को दिखाया भी गया है। यदि भी वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही अमेजिंग वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।